आइए हम आपको TEV के नए ट्रक के अंदर ले चलते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से इसको चलाया जा रहा है। और एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, तमाम सुविधाओं का क्लेम किया जा रहा है, दावा किया जा रहा है ये अत्याधुनिक है। तो आखिरकार ये क्यों अत्याधुनिक है, ये सब बताने के लिए हमारे साथ Himanshu Patel जी हैं। हिमांशु जी, बताएंगे कैसा अत्याधुनिक है?
आ जाओ, बता देंगे।
चलिए आपको हम अंदर ले चलते हैं और यहाँ पर ट्रक के अंदर अलग-अलग चीज़ों को हम आपको दिखाएंगे और खुद इस कंपनी के एमडी चलाकर दिखाएंगे इस ट्रक को, क्योंकि ये ट्रक जब हम अंदर आए हैं तो आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल अलग है। क्योंकि मैं अक्सर जो है आपको अत्याधुनिक ट्रेनें दिखाता हूं, तो ट्रेन के अंदर का जो लोको पायलट केबिन होता है वो मैं दिखाता हूं, और इसका केबिन कुछ अलग है, डिफरेंट है। देखिए यहाँ पर जो स्क्रीन है, एंड्रॉयड स्क्रीन है, साथ ही साथ टच स्क्रीन है और सामने कई चीज़ें हैं, यानी बिल्कुल ही फ़र्क है ये, यानी ये जो आम ट्रक होते हैं उनसे बिल्कुल अलग है। हिमांशु जी, किस तरीके से अलग है?
एज you can, मैंने आपको बताया था ना कि ये जस्ट there is no कोई गियर बॉक्स नहीं है। Park reverse, park drive reverse and neutral होती है। तीन चार बटन है। इधर लेफ्ट में आप देखेंगे तो आपको देखेंगे एक, एक, एक स्क्रीन लेफ्ट में और एक स्क्रीन राइट में है। वो स्क्रीन्स में आपको देखेंगे, आप साइड व्यूज देख रहे हैं और कंटिन्यूस व्यूज देखें सकेंगे आप।
यानी लगातार देखा जा सकता है। मैंने सुना था कि आप बता रहे थे इसमें, अ, रात में जो ऐसे कैमरे लगे हैं जो रात में भी जो है देख सकते हैं।
यस, ये नाइट विजन आईआर सिस्टम्स भी है इस पे और दो दो कैमरा लगे हैं। सो रात को स्ट्रेट व्यू डाउन और फ्रंट से दिखता है और एक कैमरा पीछे से आता है।
तो यहाँ पर एक और चीज मैं देख रहा हूँ, अरे वाह, यहाँ पर तो आराम से सोया जा सकता है।
That's correct. वो दो बेड बनाए हैं, सो दो आदमी एक हंग संगत सो सकता है।
तो यहाँ पर अमूमन होता क्या है, ट्रक ड्राइवर ढाबा ढूंढते हैं सड़क के किनारे, तो उनकी समस्या का भी ध्यान रखा गया है यहाँ पर कि वो आराम से इसी के अंदर आराम कर सकते हैं, यानी ढाबे पे खाना खाइए और आराम से ट्रक के अंदर सोइए।
और इधर माइक्रोवेव होगा, नीचे रेफ्रिजरेटर होगा और ऐसे इधर आप देख सकते हो इधर टीवी लगाया है।
तो यहाँ पर कई सुविधाएं हैं, यहाँ पर टीवी देखने की भी व्यवस्था है, यानी जब ट्रक रुका होगा तो आराम से टीवी देखिए। साथ ही साथ यहाँ पर एक में माइक्रोवेव ओवन लगेगा, फ्रिज का भी इंतजाम है। यानी जो ट्रक ड्राइवर है उसको सबसे बड़ी जो सहूलियत है वो दी जा रही है। साथ ही साथ ये पूरा का पूरा केबिन, म, हम कह सकते हैं एयर कंडीशनड है।
हंड्रेड परसेंट एयर कंडीशनर।
तो ये एक बड़ी चीज़ ध्यान रखी गई है, क्योंकि अमूमन होता क्या है, जो ट्रक है वो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है अमानवीय हैं। आप अंदर जब बैठते हैं तो बड़े-बड़े गियर और साथ ही साथ उसमें एसी की तो बात ही नहीं सोच सकते हैं। और जो ट्रक ड्राइवर होता है ऐसा लगता है उसको ज़बरदस्ती पकड़ के बिठा दिया गया है और उसको अपनी रोजी रोटी कमानी है। लेकिन पहली दफ़ा मैं ऐसा ट्रक देख रहा हूं जिसमें कहीं कम से कम ट्रक ड्राइवर को इंसान समझा गया है। एक और चीज़ मैं जानना चाहता हूं कि जब इस तरीके के ट्रक जब हम बात करते हैं तो अमूमन वॉल्वो जैसी कंपनियां बनाती हैं जो बाहर चलते हैं। अगर भारत की बात करें तो भारत में जो आपका कंपटीशन है वो किस कंपनी से है?
वो तो कंपटीशन तो देखो सबको होगी क्योंकि सब लोग आ रहे हैं सब, बट वॉल्वो भी होगी, भारत बेंज भी होगा और दूसरी दूसरी कंपनीज भी है जो बना रहे हैं वो लोग।
तो अलग-अलग कंपनियों से कंपटीशन भी है, ऐसा नहीं है कि एकदम केक वाक है। तो यहाँ पर अब हम हिमांशु जी से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो बताएं कि किस तरीके से इसको चलाते हैं, क्योंकि एक बटन दबाकर आप स्टार्ट कर सकते हैं और इसमें वो झंझट नहीं है कि बड़ा सा गियर है। जी।
करेक्ट। ये जो मैंने लगा दिया ना, ये जो डी ड्राइव लगाया है मैंने, तो आपको देख सकते हो कि ये पहले पार्क है, ये ड्राइव है और ये रिवर्स है और ये न्यूट्रल है। ये ऐसे में जैसे मैं लगा रहा हूँ आपको देख सकते हो कि लाल हो जाता है, लाल मीन्स वो उधर जा रही है।
तो यहाँ पर अब ट्रक चलने को तैयार है। तो यहाँ मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कैसे ये ट्रक चलता है। तो चलाइए सर इसको, किस तरीके से आप आगे बढ़ाएंगे। तो
थोड़ा समझ ले, होल्ड कर लेना क्योंकि पावर बहुत है इसमें।
अच्छा, तो ये ट्रक बड़ा पावरफुल है और इसको जब चलाया जाएगा, यानी जब रोड पे उतरेगा, तो कोई भी ऊंचाई नीचाई हो, बड़ी आसानी से इसको चलाया जा सकता है। यहाँ पर हम ट्रक के अंदर महसूस बैठे हुए हैं और उसको महसूस कर रहे हैं, इसकी ताकत को महसूस कर रहे हैं। वाकई ये ताकतवर ट्रक है और जब भारतीय सड़कों पर ये दौड़ेगा तो कहीं ना कहीं सेफ्टी और security के साथ तमाम लोगों को ये बड़ी सुविधा देगा। और एक और बड़ी बात मैं बता दूं, क्योंकि जो लोग इस ट्रक को खरीदेंगे खासतौर पर उनके लिए सर्विस का जो इशू है, जो अमूमन होता है, उस पर भी ध्यान रखा जाने की बात कही जा रही है। तो हिमांशु जी, आप इसको चला रहे हैं फैक्ट्री के अंदर और जब सड़क पर चलेगा तो किस तरीके से नजर आएगा?
आ, आपको इतनी बम्पीज तो नहीं होगा because ये अभी कोई लोड नहीं है, तो इसका पावर इतना है कि वो तुरंत इसको पिकअप करने ट्राई करता है। और इधर एकदम स्मूथ है ये अंदर फ्लोर पर आपको जैसे लगेगा कि वह ये इतनी जल्दी फटाफट पिकअप कैसे कर ले कर लेती है। तो वो भी अच्छा है क्योंकि वो वो आधा ट्रैफिक और एक्सीडेंट्स होते हैं कि ट्रक वाले जो इतने स्लोली पिकअप करते हैं वही आधा प्रॉब्लम्स होते हैं।
तो यहाँ पर कई समस्याओं को ध्यान में रखा गया है। यहाँ आप देखिए सामने की जो विंड स्क्रीन है इसको भी अलग तरीके से डिजाइन किया गया है, क्योंकि जो इसकी स्पीड रहेगी उस स्पीड में जो हवा को ये काटता है तो कहीं ना कहीं घर्षण कम हो। तो ये जो विंड स्क्रीन आपने रखी हुई है और स्पीड की अगर हम बात करें तो दोनों को जो है अगर हम जानना चाहें तो स्पीड क्या रहेगी और विंड स्क्रीन ऐसी क्यों?
सो एरोडायनामिक्स के लिए हम आप देख सकते हो कि ये टोटल एंगल में है। सो एरोडायनामिक्स efficiency बनाती है ये जब आप गाड़ी बनाते हो। आ, और ये जो आपने बोला कि ये विंडशील्ड इतना क्यों, क्योंकि आपको कोई भी आदमी ट्रक चलाता है तो ऐसे शॉर्ट व्यू होते हैं तो आपको ऐसा नर्वसनेस आ जाती है।
और जैसे आपको सब कुछ देख सकते हो तो कोई नर्वसनेस नहीं होती है। तो हमने आप कोई ब्रिज के नीचे जा रहे हो तो आपको हाइट भी मालूम हो जाती है कि किधर कि, कितना हाइट है और आप हिट करेंगे कि नहीं हिट करेंगे। ये सब चीज़ जो लेके चलते हो आप, तो आदमी को ऐसा लगता है कि नहीं यार मैं फ्रीडम ओपन में चल रहा हूँ, मैं आपको सब कुछ देख सकता है। जब इंक्लोज में हो तो आदमी सो भी सकता है क्विकली, ये ओपन होता है तो ये आदमी कोई सो नहीं सक सोएगा नहीं तुरंत इतना।
तो यहाँ आप समझिए कई चीज़ों को ध्यान रखा गया है और जो मनोविज्ञान है उसका खास ध्यान रखा गया है, क्योंकि जब आप इस ट्रक के अंदर बैठते हो, ड्राइविंग सीट पर बैठते हो, तो सामने दूर तक दिखना चाहिए, नीचे का क्या है वो भी दिखना चाहिए। अमूमन जो ट्रक होते हैं उनमें पता ही नहीं चलता है कि इमीडिएट सामने क्या है, कोई गड्ढा है या कोई व्यक्ति नीचे खड़ा हुआ है, वो आपको नज़र नहीं आता है और तमाम एक्सीडेंट इसी वजह से होते हैं। तो यहाँ एक बड़ी सुविधा के साथ ये ट्रक जल्द ही सड़कों पर दौड़ता हुआ नजर आएगा। तो आने वाले दिनों में हम कह सकते हैं EV व्हीकल्स का जमाना है। कैमरामैन हीरा मंडल के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, Kheda.